बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ऑल। मैं हूँ उज़्मा असलम और आप देख रहे हैं recipes and remedies with Ozii. तो आज की वीडियो में हम बहुत ही मज़ेदार Aloo Chicken की Recpie बनाने वाले हैं। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। मैंने एक कप ऑयल में दो अदद प्याज फ्राई होने के लिए रख दी हैं। दो से तीन मिनट के लिए मैंने प्याज को फ्राई किया है। अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे एक चम्मच, और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमारे प्याज का कलर आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। मैंने तकरीबन हाफ़ के जी से ज़्यादा चिकन इसमें ऐड किया है। अब हम इसको अच्छी तरह से हिला देंगे। तो इसको हमने तब तक पकाना है जब तक हमारे चिकन फुल वाइट कलर का ना हो जाए। तो जनाब यहाँ पे होने चला है हमारा चिकन फुल वाइट तकरीबन हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैंने तीन टमाटर लिए हैं, उनको मैंने दो पीसेस में काटा है और इस तरह मैंने सारे चिकन के ऊपर टमाटरों को लगा देना है। कवर करके हम इसको तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए तीन से चार मिनट बाद मेरे जो टमाटर हैं वो गलना स्टार्ट हो गए हैं। अच्छी तरह से हम इसको हिला लेंगे और इसके छिलके जो टमाटरों के हैं वो हम निकाल के अलग कर लेंगे। अच्छे से हिलाते जाना है और इनके ये छिलके हम साइड पे रखते जाएंगे। हमारे टमाटर अच्छी तरह से गलने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने चीज़ें जो ऐड करनी है वो है, मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने ऐड कर देना है। साथ ही इसमें मैंने ज़ीरा और खुश्क धनिया ऐड किया है वन टीस्पून। इसके बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे, साबुत ज़ीरा भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। और अब मैंने इसमें चिकन का पाउडर ऐड कर दिया है एक चम्मच भर के। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मिर्च ऐड की है। इस मिर्च में मेरे पास लहसुन और अदरक मिक्स था तो वही मैंने इस सालन में ऐड किया है। इसके ऐड करने का फ़ायदा ये है कि इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा अच्छी तरह से मिर्च और सारा मसाला बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से आपने हिलाना है ताकि सारा मसाला जो भी हमने ऐड किया है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है। तो मैंने यहाँ पे दो अदद आलू लिए हैं, उनको थोड़ा मैंने बड़े साइज़ में काट लिया था, वो इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको मैंने अच्छी तरह से हिलाना स्टार्ट कर दिया है। अच्छे से हम इसको हिलाएंगे ताकि सारा मसाला और हर चीज़ इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने हल्का सा पानी ऐड करना है ताकि एक तो मेरा सालन नीचे से जले नहीं, दूसरा हमारे आलू और जो इसमें चिकन है वो अच्छे से गल जाए।
तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से चम्मच हिलाया, इसको हम अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा अच्छे से एक मिक्सचर सा बन गया, एक बहुत अच्छा सा कलर भी हमारे सालन का आ चुका है। तो अब इसमें मैंने चार साबुत सब्ज़ मिर्च ऐड कर दी हैं, बीच में से मैंने इसको एक कट लगा दिया था। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक कप पानी ऐड करना है ताकि हमारा सालन अच्छे से उबाल ले ले। इसको हम अच्छे से हिलाएंगे और इसको हम कवर हो करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो चार से पाँच मिनट के बाद मैंने इसको हिलाया है और देखिए माशाल्लाह हमारा जो सालन है वो तकरीबन बन के रेडी हो चुका है। अब इसको हम प्लेट में निकाल देते हैं और देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये जी जनाब हमारी Aloo Chicken की Recpie। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। बच्चे इसको बहुत शौक़ से खाएंगे। मैंने कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड नहीं की, जो आम हमारी किचन में चीज़ें पड़ी होती है सिर्फ मैंने इसमें वही डाली है। तो ये हमारी Recpie की फ़ाइनल लुक है। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।